Hello everyone, good evening. Welcome to Genome Lab Science. Today will we discuss about uh, parasites. और पैरासाइट्स में हम एक्सप्लेन करेंगे आज से जो डिमांडिंग एक पैरासाइट्स है जिसको बोलते हैं malaria. ठीक है, malaria के बारे में ऑल ओवर डिस्कस करेंगे और लिटिल बिटवीन भी इसमें कंफ्यूजन नहीं रहेगा। ओके, तो क्लासेस स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी यहाँ पर इंट्रो देंगे कि कैसे इसको आगे की ओर एक्सप्लेन करना है, पूरा डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पे <clears throat> थोड़ी सी एक्सप्लेन करेंगे पैरासाइट्स हैं। ठीक है, पैरासाइट्स को डिटेल्स में फर्दर कंप्लीट करेंगे। बट यहाँ पर जो हम स्टार्ट कर रहे हैं पैरासाइट पढ़ाना स्टार्ट जो कर रहे हैं, तो दो तरीके से पैरासाइट्स को डिवाइडेशन किया गया है। ठीक है ना, एक प्रोटोचुआ के रूप में बताया गया है और एक हेलमंथिस के रूप में बताया गया है। तो जो आज हम डिस्कस कर रहे हैं पैरासाइट्स को, तो प्रोटोजुआ के अकॉर्डिंग डिस्कस करेंगे और प्रोटोजुआ में ब्लड का जो पैरासाइट्स है, ब्लड पैरासाइट्स में एक्सप्लेन करेंगे। और ब्लड पैरासाइट्स में जो सबसे डिमांडिंग और कहा जाए कि सबसे ज़्यादा प्रिवेलेंस में डिस्ट्रीब्यूट होने वाला जो पैरासाइट्स होता है malaria. ठीक है, malaria के बारे में पूरा आज ऑल ओवर डिस्कस करेंगे क्लियर तरीके से। स्पीसीज इसकी प्लाज्मोडियम है। ठीक है, तो डिस्कस करेंगे। बट यहाँ पर एक्सप्लेन करने से पहले इंट्रोडक्शन देखेंगे। ठीक है ना, इंट्रोडक्शन भी देखेंगे और लॉट्स ऑफ the जानकारी ए टू जेड इसमें हम क्लियर करते हुए चलेंगे। ठीक है, तो समझेंगे यहाँ पर कि जो malaria है, ठीक है ना, तो malaria कह सकते हैं एक तरह के, यहाँ पर अगर हम malaria टर्म लेंगे तो malaria क्या है, एक टाइप क्या है, डिजीज़ है। ठीक है ना, और इसका जो स्पीसीज होती है तो उसको क्या बोलते हैं, ठीक है, जो स्पीसीज होती है तो वो प्लाज्मोडियम है। तो malaria और जो पॉजिटिव एजेंट क्या होता है उसका पॉजिटिव एजेंट क्या है, malaria. ठीक है, ध्यान से समझिएगा इसकी ओर। और ये कैसा है, वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन होता है। वर्ल्ड वाइड डिस्ट्रीब्यूशन मतलब क्या होता है कि पूरे ऑल ओवर विश्व में ये फैला हुआ रहता है। और सबसे ज़्यादा ये किस जगह पाया जाता है इसको समझेंगे। ठीक है, ये ट्रॉपिक्स और सब ट्रॉपिक्स एरिया में, ठीक है, tropics and sub tropics area का मतलब क्या होता है कि जो जहाँ पर क्या होता है कि नमी रहती है, मॉइस्ट की कंडीशन बनी रहती है, उसको बोला जाता है। ठीक है ना, ट्रॉपिक्स एंड सब सब ट्रॉपिक्स की कंडीशन में सबसे ज़्यादा अपना सर्वाइवल दिखाता है। ठीक है, इसका पॉजिटिव एजेंट क्या होता है, malaria है, ठीक है। प्लाज्मोडियम बिलोंग कहाँ से कर रहा है, किस क्लास से बिलोंग कर रहा है, ठीक है, कहाँ से बिलोंग कर रहा है, ये प्रोटोजोआ से बिलोंग कर रहा है, ठीक है। फाइलम क्या है इसका, प्रोटोजोआ है। और प्रोटोजोआ में भी कहाँ से ये है, एपिकॉम्प्लेक्सा, ठीक है। फाइलम इसका क्या होता है, एपिकॉम्प्लेक्सा से ये बिलोंग करता है। जीनस की अगर हम बात करेंगे तो जीनस क्या होता है, प्लाज्मोडियम, क्लियर। क्वेश्चन भी यहाँ से कैसे जनरेट होते हैं कंपटीशन व्यू से और एकेडमिक एग्जाम के व्यू से भी कैसे क्वेश्चन तैयार होती हैं, ये पूरा एक्सप्लेन करते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे, ठीक है। तो जीनस क्या होता है इसका, प्लाज्मोडियम है, क्लियर। बट यहाँ पर देखेंगे कि जो ये प्लाज्मोडियम जीनस है तो इसके भी क्या है, फर्दर स्पीसीज को डिवाइडेशन किया गया है, ठीक है। फर्दर स्पीसीज को डिवाइडेशन कैसे किया गया है, ऑल ओवर अगर स्पीसीज देखा जाए तो सिक्सटी स्पीसीज है, मतलब कि साठ ऑल ओवर स्पीसीज होती हैं प्लाज्मोडियम की। बट जो सबसे ज़्यादा प्रिवेलेंस है, प्रचलित है, तो चार स्पीसीज ही यहाँ पर बताया गया है जो कि क्या करती है, पैथोजेनिक होती है, ठीक है ना, मतलब कि डिजीज़ प्रोड्यूसिंग, डिजीज़ कोज करने वाली होती है, उसको बोला जाता है। जिसमें से Plasmodium vivax, Plasmodium ovale, Plasmodium malariae और प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम, ठीक है, ये चार स्पीसीज होती हैं जो सबसे ज़्यादा डिजीज़ प्रोड्यूस करने वाली होती है। बट अपने इंडिया में कौन कौन सी ऐसी स्पीसीज है जो ज़्यादा डिजीज़ प्रोड्यूस करती है, ज़्यादा malaria के लिए इफेक्टिव है, उसको भी डिटेल्स आगे की ओर देखेंगे। बट यहाँ पर इसका डिटेल्स जाने से पहले थोड़ी सी यहाँ पर ये देखेंगे कि इसकी ओरिजिन कहाँ से हुई है, इसकी मतलब कि उत्पत्ति कैसे हुई है, क्या क्या इसके पीछे कितने साइंटिस्ट का महान अपना रोल योगदान प्ले किए हैं, ठीक है, ये बारे में जानकारी लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमने लॉर्ड साहब द यहाँ पर इनकी हिस्ट्री मेंशन किया है और ये भी देखेंगे, ठीक है, कि जो malaria की डिस्कवरी की गई थी, कैसे डिस्कवरी की गई थी, इसको समझने से पहले malaria टर्म को समझेंगे, ठीक है ना, कि जो malaria टर्म होता है उसका मीन्स क्या है। बहुत से लोगों को नहीं पता रहता है कि उसका मीन्स क्या होता है, तो ये चीज़ समझिएगा। जो malaria टर्म है तो इसको कहाँ से लिया गया है, फ्रेंच वर्ड से लिया गया है, ठीक है ना। फ्रेंच एक शब्द है जो फ्रेंच से लिया गया है, जिसमें से अगर इसको तोड़ करके देखेंगे तो माल का मीन्स क्या होता है कि बैड, ठीक है ना, और एरिया का मीन्स क्या होता है, एयर। मीन्स यहाँ पर इसका ये निकलेगा कि जो malaria का टर्म पहले इसका मीन्स बताया गया था फ्रेंच शब्द में कि माल का मीन्स होता है बैड और एरिया का मीन्स क्या होता है एयर। मतलब कि ऐसा इसका डिफिनीशन हम एक्सप्लेन कर सकते हैं कैसे, कि ऐसा ये शब्द है कि जो सॉइल या कि पोल्यूटेड एयर में प्रोड्यूस हुआ, ठीक है ना, उस तरह से इसको फ्रेंच के रूप में बताया गया, तब से इसका नाम क्या पड़ गया, malaria, ठीक है। और ये एटीन सेंचुरी में, ठीक है ना, एटीन सेंचुरी में इसको डिस्कवर कर लिया गया था कि ये malaria शब्द है। और इसका मतलब क्या निकला कि ये मार्सी सॉइल या कि पॉल्यूटेड एयर, ठीक है ना, इसका मीन्स फ्रेंच शब्द में बताया गया था कि मार्सी सॉइल या कि पॉल्यूटेड एयर, जहाँ गंदे तरीके से एयर और पोल्यूशन प्रेजेंट होता है। क्लियर। आगे की ओर बढ़ेंगे, यहाँ पर देखेंगे कि जो malaria एजेंट होता है, ठीक है ना, तो उसको डिस्कवर किया गया था। कौन साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था? 1880 में डिस्कवर किया था एल्फोंस लेवरान, ठीक ना। एल्फोंस लेवरान एक महान साइंटिस्ट हैं जिन्होंने इसको डिस्कवर किया था। कैसे डिस्कवर किया था कि जो ब्लड होता है, अब ब्लड में प्रेजेंट होती है आरबीसी, ठीक है ना, आरबीसी सेल्स हैं, और उस आरबीसी के अंदर इन्होंने क्या किया था, डिटेक्ट किया था। और जो ए, ए, लेवरान है तो ये कौन थे, एक आर्मी सर्जन थे, ठीक ना, साइंटिस्ट नहीं थे, ये के कह सकते हो वहाँ के आर्मी सर्जन थे, ठीक है। और इन्होंने इनको नाइनटीन ज़ीरो सेवन में, ठीक है ना, नाइनटीन ज़ीरो सेवन में नोबेल प्राइज़ से सम्मानित भी किया गया था। क्लियर। आगे बढ़ेंगे, कुछ और इनके बारे में बताया गया है कि जो malaria की लाइफ साइकिल है, ठीक है, ध्यान से समझिएगा कौन से साइंटिस्ट ने कौन अपना योगदान प्ले किया है, रोल प्ले किया है, इस चीज़ के बारे में समझेंगे कि जो malaria की लाइफ साइकिल होती है इसको कौन डिस्कवर किया है, बिल्जमान बिल्जनामी और ग्रासी एंड बास्टिनेली, इन साइंटिस्ट ने मिल करके 1898 में, ठीक ना, अठारह सौ नाइन एट में डिस्कवर किया और बताया कि malaria की भी एक क्या होती है, साइकिल होती है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, एक लांचिस साइंटिस्ट थे, इन्होंने ये बताया, ठीक है, इन्होंने ये बताया कि जो मॉस्किटो है और malaria है, ठीक है, ध्यान समझिएगा, जो मॉस्किटो है और malaria है दोनों के बीच में रिलेशनशिप बताया, ठीक है ना, कि इन दोनों का रिलेशनशिप कैसा होता है कि जो मॉस्किटो है तो वो इन्फेक्शन ट्रांसमिट कर रहा है as a vehicle, as a vector के रूप में, और malaria क्या है, डिजीज़ प्रोड्यूस कर रहा है, ठीक है, इन्होंने बताया। फिर एक और लेटर देन साइंटिस्ट आए, सबसे महान साइंटिस्ट अपने इंडिया के, रोसाल्ट रोनाल्ड रोसा, ठीक ना, रोसा रोसा ने 1897 में इन्होंने ये बताया और इसको डिस्कवर किया कहाँ, अपने इंडिया में, और इंडिया में भी कहाँ किया था, सिकंदराबाद में। सिकंदराबाद में इन्होंने ये बताया कि जो malaria होता है तो एक तरह का आ, साथ में जो malaria है और मॉस्किटो है दोनों का रिलेशनशिप कैसा था कि एक मोड ऑफ ट्रांसमिशन के रूप में था, मतलब कि ये एक इन्फेक्शन वन व्यक्ति से, ठीक है, वन पर्सन से अनदर पर्सन में भी ये ट्रांसफ़र करता है। ये कौन बताया था? था रोनाल्ड ने बताया। और ये भी बताया था कि relationship between the mosquito and malaria, ठीक है, इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप बताया और मोड ऑफ ट्रांसमिशन के बारे में भी बताया था रोनाल्ड ने। लेटर देन इनको डिमोस्ट्रेट किया गया और जो नोबेल प्राइज़ मिला इनको तो 1902 में, ठीक है ना, ध्यान समझिएगा, 1897 में इन्होंने डिस्कवर किया और 1902 में इनको नोबेल प्राइज़ से सम्मानित किया गया। बाद में डिमोस्ट्रेट भी किए थे ये मॉस्किटो एनाफिलीज स्पीसीज को और ये बताए कि ये जो मॉस्किटो एनाफिलीज है, ठीक है, फीमेल एनाफिलीज मॉस्किटो, ये एज आ वेक्टर के रूप में वर्क करता है, मतलब कि व्हीकल के रूप में काम करता है और ये इन्फेक्शन फैलाता है। क्लियर। ट्रेजर और जेंसन, ठीक ना, ये दो महान साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या किया था, फर्स्ट कल्चर को डिमोस्ट्रेट किया और ये भी बताया कि malaria को कल्चर मीडिया में भी डिमोस्ट्रेट किया जा सकता है, आइसोलेट किया जा सकता है, ठीक है ना। कब किया था? नाइनटीन सेवन सिक्स में किया था, ठीक है, इन विट्रो के कंडीशन में दे करके। एक होता है इन विट्रो और एक होता है इन विवो। इन विवो क्या होता है? इनसाइड द बॉडी, मतलब कि बॉडी के अंदर जो रिएक्शन हो रही है उसको इन विवो बोलेंगे, और इन विट्रो की कंडीशन जो होती है तो इन द लेबोरेटरी, ठीक है, ये चीज़ को समझिएगा। एक साइंटिस्ट और महान है जिनका नाम है गोल्गी, ठीक है ना, 1886 में 1886 में इन्होंने ये बताया कि जो आरबीसी के अंदर साइकिल चल रही है malaria की, आगे एक्सप्लेन करेंगे, जो आरबीसी के अंदर malaria की साइकिल चल रही है ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करता है और किसके अंदर हो, हो रही है, आरबीसी के अंदर हो रही, ठीक है ना। तो जो आरबीसी के अंदर एरिथ्रोसिटिक साइकिल चलेगी तो उस साइकिल को क्या नाम दिया गया फिर, गोल्गी साइकिल, ठीक है ना। एरिथ्रोसाइटिक साइकिल तो चलेगी, बट एक साइंटिस्ट थे जो गोल्गी नाम के थे, कैमिलो गो, गोल्गी, इन्होंने ये डिस्कवर किया, तब से ये गोल्गी साइकिल के नाम से भी जाना जाने लगा, ठीक है, क्लियर। अब यहाँ पर थोड़ी सी और भी एक्सप्लेन करेंगे कि जो गोल्गी थे तो दो फॉर्म बताए थे डिजीज़ का, ठीक है ना। जो गोल्गी साइंटिस्ट थे दो फॉर्म बताए थे, एक बताए थे ये टर्सियन पेरियोडसिटी और एक क्वाड्रेंट, ठीक है ना। दो टर्म को एक्सप्लेन किया कि दो तरह की डिजीज़ प्रोड्यूस हो रही है, आगे एक्सप्लेन करेंगे, बट यहाँ पर दोनों शब्द को समझाएंगे। टर्सियन का मतलब क्या होता है कि एक टर्सियन malaria भी आएगा, एक क्वाड्रेंट malaria भी आएगा। तो इन्होंने ये बताया कि जो टर्सियन पेरियोडसिटी होती है तो मतलब कि जो फीवर आने का चांस बनता है malaria जब कोजेस कर देता है तो विद इन थ्री डेज, मतलब कि थ्री थ्री डेज में ये गैप करके malaria फीवर कोजेस करता है, ठीक है। और क्वाड्रेंट का मीन्स ये बताया कि ये फोर डेज में, मतलब कि हर चौथे दिन में इसकी फीवर आने प्रोड्यूस होती है। तो गोल्गी ने एक्सप्लेन किया था। क्लियर। इतने महान साइंटिस्ट ने मिलकर के अपना रोल प्ले किया, तो ये चीज़ को ध्यान रखिएगा। क्वेश्चन यहाँ से जनरेट होता है कि रो रोनाल्ड साइंटिस्ट ने क्या अपना योगदान प्ले किया था, गोल्गी ने क्या अपना रोल प्ले किया था, लेब्रॉन ने कौन सा अपना रोल प्ले किया था, ये चीज़ को ध्यान रखिएगा, ठीक है ना। लेब्रॉन और रोनाल्ड और गोल्गी, ठीक है, तीन साइंटिस्ट का ज़रूर अपने माइंड में नोट करके रखिएगा, इससे क्वेश्चन जनरेट होते हैं। क्लियर। आगे बढ़ेंगे, ठीक है, एक्सप्लेन करेंगे यहाँ पर कि malaria की जो स्पीसीजें हैं, ठीक है ना, जो आगे बताया गया है तो कैसे हैं, इस चीज़ को समझिए। malaria parasite जो इन्फेक्शन कर रहा है ह्यूमन में, चार तरीके से स्पीसीज से इन्फेक्शन कर सकता है, ठीक है ना, जिसका जीनस क्या है, प्लाज्मोडियम। देखेंगे यहाँ पर Plasmodium vivax, Plasmodium falciparum, Plasmodium malariae और प्लाज्मोडियम ओवेल, ठीक है। ये चार स्पीसीज यहाँ पर कैटेगराइज किया गया है और इन चारों स्पीसीज को समझेंगे और बताएंगे कैसे ये डिजीज़ प्रोड्यूस करते हैं। क्लियर। देखिए प्लाज्मोडियम वाइवेक्स को, ठीक है, पीवी से भी डिनोट किया जाता है और प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम को पीएफ से भी डिनोट किया जाता है, प्लाज्मोडियम मलेरी को पीएम से डिनोट किया जाता है। प्राइम मिनिस्टर मत समझिएगा, पीएम मतलब क्या हो जाएगा, प्लाज्मोडियम मलेरी, ठीक है। और प्लाज्मोडियम ओवेल को पीओ से डिनोट किया जाता है। क्लियर। तो ये चीज़ को शॉर्ट फॉर्म भी अपने माइंड में रखिएगा कैसे होता है, क्योंकि कभी कभार डॉक्टर पीवी पीएफ लिख करके दे देता है तो स्टूडेंट समझ नहीं पाते हैं कि ये कौन सा टेस्ट किया जा रहा है, ठीक है। तो आगे से बढ़ने से पहले एक चीज़ एक्सप्लेन करेंगे, जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स है और प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम ये अपने इंडिया में सबसे ज़्यादा प्रचलित हैं, ठीक ना। मतलब कि अगर इन्फेक्शन ह्यूमन को हो रहा है इनसाइड द इंडिया तो सबसे ज़्यादा यही दो स्पीसीज़ के कारण होता है और फ्यू अमाउंट में दो स्पीसीज और हैं जो कि प्रोड्यूस कर सकते हैं। बट ये इन्फेक्शन कैसे होता है, इस चीज़ को समझिएगा। प्लाज्मोडियम वाइवेक्स को हम बिनाइन टर, टर्सियन malaria भी कहते हैं, फैल्सीफेरम को मलिग्नेंट टर्सियन malaria भी कहा जाता है और मलेरी को बिनाइन क्वाड्रेंट malaria कहा जाता है और ओवेल को बिनाइन टर्सियन malaria कहा जाता है। इनका मेन समझते हैं कि क्या है। देखिए वाइवेक्स को बिनाइन टर्सियन malaria, देखिए यहाँ पर जो टर्म लगा है इस चीज़ को समझिएगा कि जो बिनाइन है और मलिग्नेंट है, ये दो टर्म बिलोंग करते हैं ओंकोलॉजी से। ओंकोलॉजी क्या है? स्टडी ऑफ द कैंसर, ठीक है ना। तो ये दो टर्म ओंकोलॉजी से बिलोंग करते हैं। और बिनाइन का मतलब क्या होता है कि जो कैंसर होता है तो वो एक तरह का मतलब कि कह सकते हैं कि इनिशियल स्टेज का होता है, उसको बोलते हैं बिनाइन। मतलब कि ना तो वो कैंसरस है और ना ही कैंसरस प्रोड्यूस कर रहा है, बिनाइन। तो ये जो वाइवेक्स का इन्फेक्शन होता है तो बहुत ही कम मात्रा में होता है जिसको भी इन्फेक्शन होता है इसका, ठीक है ना। तो बिनाइन टर्शियन, और टर्शियन का मीन्स क्या होता है कि थ्री, मतलब कि जैसे टर्शियन हो गया, क्वाड्रेंट हो गया, इस तरह के जो शब्द हैं, तो टर्शियन के मीन्स क्या होता है थ्री। तो इसका जो फीवर आता है जब ये इन्फेक्शन बॉडी में प्रोड्यूस करता है तो इसका जब फीवर आता है तो हर तीसरे दिन आता है, मतलब कि आज फीवर आया, ठीक ना, फिर तीसरे दिन आएगा, फिर तीसरे दिन आएगा, तो इस तरह के जो फीवर आएगा तो वहाँ पर इसके सिम्टम्स पता चल जाता है कि ये प्लाज्मोडियम वाइवेक्स का इन्फेक्शन है, ठीक है। और जो फीवर कॉजेस होता है तो उसको बोला जाता है फेब्राइल फीवर। फेब्राइल का मीन्स ही होता है एवरी थ्री डेज है, ठीक है। मैलिग्नेंट का मीन्स क्या होता है, घातक, मतलब कि जो ये इन्फेक्शन कॉजेस करता है प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम, सबसे ज़्यादा अगर डेंजरस इन्फेक्शन जो कॉजेस करने वाला पैरा प्लाज्मोडियम है तो ये प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम ही है, क्लियर। तो इसको मैलिग्नेंट टर्शियन malaria से भी डिनोट किया गया है। और इसका भी जो सिम्टम्स दिखाई देता है बॉडी में इन्फेक्शन होने के बाद तो एवरी थ्री डेज में ही दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पर क्या लगा है मैलिग्नेंट टर्शियन, ठीक है। और ये सबसे ज़्यादा ये जो डेंजरस होता है फैल्सीफेरम, इतना डेंजरस होता है कि ये ब्रेन में भी अपना इन्फेक्शन प्रोड्यूस कर देता है, इसलिए इसको सेरेब्रल malaria भी कहा जाता है। सेरेब्रल malaria क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये ब्रेन में जाता है और ब्रेन की जो कैपिलरीज वाल होती हैं उस कैपिलरीज को ब्लॉक कर देता है और ब्लॉक करके फिर अपना इन्फेक्शन प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो इसको सेरेब्रल malaria भी कहते हैं, इस चीज़ को समझिएगा। प्लाज्मोडियम मलेरी जो होता है तो इसको बिनाइन क्वाड्रेंट बोला जाता है। क्वाड्रेंट मत मीन्स क्या होता है, फोर होता है, मतलब कि इसका जो बॉडी में सिम्टम्स दिखाई देगा तो हर फोर डेज में दिखाई देगा, एवरी फोर डेज में इसका सिम्टम्स दिखाई देगा, इसलिए इसको बिनाइन क्वाड्रेंट malaria भी कहा जाता है। ओवेल को बिनाइन टर्शियन malaria, जो मतलब ओवेल है और malaria सॉरी वाइवेक्स है, इन दोनों को जो सिम्टम्स होता है तो एवरी थ्री डेज में आता है और ये ज़्यादा डेंजरस नहीं होते हैं, इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर थोड़ी सी ये देखेंगे कि अपने इंडिया में जो सिर्फ वाइवेक्स और फैल्सीफेरम, ठीक ना, सबसे ज़्यादा कॉमन है, वाइवेक्स और फैल्सीफेरम सबसे ज़्यादा कॉमन है, और फ्यू केसेस में जो ओवेल है और malaria है ये भी कहीं ना कहीं मिलते हैं, बट अब तो बहुत रेयर कंडीशन हो सकती है कि ऐसा इन्फेक्शन देखने को मिलता है, क्लियर। बट एक स्पीसीज और यहाँ पर रिसेंटली डिस्कवर किया गया और बताया गया है malaria नोवेल्सी, ठीक है ना, malaria सॉरी प्लाज्मोडियम नोवेसी को भी डिस्क्राइब करके बताया गया है आगे कि ये भी एक तरह की क्या होती है, स्पीसीज है, ठीक है। तो ऑल ओवर फोर स्पीसीज देखा और रिसेंटली जो एक स्पीसीज को और बताया गया है तो यहाँ पर प्लाज्मोडियम वेली को भी बताया गया है। इस चीज़ को भी नोटबुक में नोट करके रखिए। क्लियर। तो ये ओवरऑल यहाँ पर जानकारी लिए कि क्या होता है, क्या स्पीसीज है, कैसे डिजीज़ प्रोड्यूस कर रहा है, इस चीज़ को ध्यान दीजिए, ठीक है। फैल्सीफेरम कुछ बनाना शेप का दिखाई देता है, आगे सब डिटेल्स स्ट्रक्चर देखेंगे। ओवेल कुछ इस तरीके से रहता है, मलेरिया कुछ इस तरीके से और प्लाज्मोडियम वाइवेक्स कुछ इस तरीके से, ठीक है। डिटेल्स देखते हुए आगे की ओर चलेंगे। क्लियर, ओके। तो ओवरऑल हमने इंट्रोडक्शन देखा, डिस्कवरी देखा। अब यहाँ पर हम स्टार्ट कर रहे हैं क्या, इसकी लाइफ साइकिल। लाइफ साइकिल सबसे मस्ट है इसकी और यहाँ से क्वेश्चन सबसे ज़्यादा जनरेट होते हैं। क्लियर। तो जो लाइफ साइकिल स्टार्ट करने से पहले थोड़ी सी यहाँ पर एक्सप्लेन ये करेंगे कि जो इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है तो टू होस्ट में होती है, ठीक है ना। अब यहाँ पर एक शब्द आ गया है होस्ट। होस्ट क्या होता है? होस्ट ऐसा टर्म बोल सकते हैं, ऐसा शब्द बोल सकते हैं जिसके अंदर कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म आकर के एंट्री करता है और अपना न्यूट्रिशन इन्हेंसमेंट के रूप में इंक्रीज अमाउंट में प्राप्त करता है और अपनी लाइफ साइकिल पूरी कंप्लीट करता है, ठीक है ना। तो उसी को होस्ट कहा जाता है। जिसके अंदर मतलब कि न्यूट्रिशन मिल रहा है वही क्या होता है, होस्ट होता है, ठीक है ना। किसके अगेंस्ट में? माइक्रो ऑर्गेनिज्म के। बट यहाँ पर माइक्रो ऑर्गेनिज्म के अगेंस्ट में क्या है, यहाँ पर malaria, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखेंगे कि दो होस्ट में इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है, ठीक है ना। एक मैन होता है और एक फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो है, ठीक है ना। दो होस्ट में इसकी लाइफ साइकिल कंप्लीट होती है। तो मैन को यहाँ पर इंटरमीडिएट होस्ट माना गया है, जबकि जो मॉस्किटो है इसको डिफिनेटिव होस्ट माना गया है, ठीक है। अब यहाँ पर दो होस्ट की तो एक्सप्लेन कर चुके हैं, बट यहाँ पर ये चीज़ देखेंगे कि जब ये इसकी साइकिल चलती है तो दो तरीके से चलती है। एक होती है सेक्सुअल साइकिल चलती है और एक होती है एसेक्सुअल, ठीक है ना। एसेक्सुअल साइकिल किस में चलती है, असेक्सुअल साइकिल किस में चलती है, चीज़ को समझिए। तो जो एसेक्सुअल साइकिल है वो किस में चलती है, मैन में, ठीक है ना, जिसको प्राइमरी या कि इंटरमीडिएट होस्ट के रूप में बता सकते हैं। और जो इसमें जो सेक्सुअल साइकिल चलती है वो मॉस्किटो के अंदर डेवलपमेंट होती है, ठीक है, जिसके लिए डिफिनेटिव होस्ट रिस्पॉन्सिबल हैं। क्लियर। तो यहाँ से भी क्वेश्चन जनरेट होते हैं लाइफ साइकिल में कि दो होस्ट वर्क कर रहे हैं इसमें, जिसमें से मैन के लिए इंटरमीडिएट होस्ट होता है और फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो के लिए, चीज़ को समझिएगा, डिफिनेटिव होस्ट होता है। क्लियर। और जो एसेक्सुअल साइकिल चलती है किसके अंदर चलती है, प्राइमरी होस्ट मीन्स मेन के अंदर, ठीक है ना। और जो सेक्सुअल साइकिल चल रही है किसके अंदर, मॉस्किटो के अंदर। ये चीज़ को समझिए क्योंकि आगे पूरा एक्सप्लेन करेंगे। क्लियर।
आगे बढ़ने से पहले यहाँ पर और भी थोड़ी सी एक्सप्लेन करेंगे कि जो साइकिल अब चलती है, यहाँ पर समझिएगा, साइकिल देखिए दो होस्ट में चलती है, ठीक है ना, एक मैन और मॉस्किटो। बट यहाँ पर देखेंगे जो साइकिल चल भी रही है, तो जो अब हम स्टार्ट जो करेंगे, जो ह्यूमन साइकिल चलेगी, मैन के अंदर जो साइकिल चलेगी, तो उसको समझिए। जो मैन के अंदर साइकिल चलेगी तो उसमें दो आर्गन को ये सबसे ज़्यादा इफेक्ट करने का काम करेगा। फर्स्ट क्या होता है, लीवर है, और सेकंड क्या होता है, आरबीसी मीन्स सेल्स हैं, ठीक है। तो दो यहाँ पर आर्गन को पकड़ेगा और सबसे ज़्यादा इफेक्ट करने का काम करेगा। क्लियर, इस चीज़ को समझिए, ठीक है। स्पोरोजॉइट्स क्या होता है इसको समझिए। स्पोरोजॉइट जो होता है इन्फेक्टिव फॉर्म होता है malaria के लिए, ठीक है ना, इस चीज़ को समझिएगा। malaria के लिए, malaria पैरासाइट्स के लिए कौन सा इन्फेक्टिव फॉर्म है, स्पोरोजॉइट्स हैं, ठीक है ना, इस चीज़ को समझिए। अब यहाँ पर इसको बढ़ने से पहले इसको डायग्राम के रूप में समझते हैं क्लियर तरीके से, ठीक है। ये साइकिल इस तरीके से समझते हैं कैसे होता है, क्लियर, ठीक है। देखिए इसका इन्फेक्शन बॉडी में अपनी लाइफ साइकिल कैसे कंप्लीट करता है, इस चीज़ को समझिए। देखिए जो फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो होता है वो होस्ट को ढूंढता है, ठीक है ना, और होस्ट कौन होते हैं, अपन लोग है, जिसके अंदर वो एंट्री करके अपना पूरा लाइफ साइकिल को कंप्लीट करेगा, क्लियर। तो जो होस्ट होता है तो होस्ट के अंदर ये क्या करेगा, जो ह्यूमन होता है तो ये पेनिट्रेट करेगा, ठीक है ना, बाइट करेगा, और बाइट करने के बाद क्या करेगा, इसके गट में जो सलाइवरी गट होता है तो सलाइवरी गट में इसके लिए इन्फेक्शन प्रोड्यूस रहता है। अब ये इन्फेक्शन क्या करेगा, जो सलाइवरी में प्रेजेंट है इसके अंदर, तो यहाँ से इसको वाइट करेगा और ब्लड को एज अ मील के रूप में लेगा, ठीक है ना, ब्लड को एज अ मील के रूप में लेगा, और यहाँ से जो स्पोरोजॉइट्स था वो इसके अंदर एंट्री करेगा, ठीक है ना। अब इसके अंदर एंट्री कर गया, अब ये करेगा क्या, इसको समझिए कि जो स्पोरोजॉइट्स हैं, ठीक है ना, सलाइवरी ग्लैंड में प्रेजेंट होता है, जो फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो होता है। अब मैन को ये इन्फेक्शन कैसे पहुंचाएगा कि infection bite the infective mosquito, जो इन्फेक्टिव मॉस्किटो होता है वो मैन को कट करेगा, और कट करने के बाद जो स्पोरोजॉइट्स होता है स्पोरोजॉइट्स को डायरेक्ट इंट्रोड्यूस कर देगा किसके अंदर, ह्यूमन के अंदर, ठीक है ना, और एज अ मील के रूप में ब्लड को सक करेगा, ठीक है। अब यहाँ से ये साइकिल स्टार्ट हो जाती है। जब ये साइकिल स्टार्ट होगी तो इसमें तीन तरह की साइकिल चलती है, ये चीज़ को समझिए। एक प्री इरिथ्रो साइजोगोनी साइकिल चलती है, इसी को बोल सकते हैं एक्जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी, और एक इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी चलती है, और सेकंड होती है, थर्ड होती है यहाँ पर गमेटोगोनी। ये चीज़ को समझिए, ठीक है। तो जो इसको बोला जा रहा है इरिथ्रो इजिप्टोसिटिक जो साइजोगोनी है, ठीक है ना, तो इसको प्री क्यों बोला गया? क्योंकि ये आरबीसी से पहले जो साइकिल चलती है, ठीक है ना, तो आरबीसी से पहले जो साइकिल चलेगी तो इसको क्या बोला जाएगा? प्री बोला जाएगा, ठीक है ना, मतलब कि प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी, ठीक है ना, या कि एक्जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी भी बोल सकते हैं, या इसी को टिश्यू फेज भी बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि ये जो साइकिल चलेगी कहाँ चलेगी, किसके अंदर? लीवर के अंदर चलेगी, ठीक है ना। और सेकंड क्या है, इरिथ्रोसिटिक साइकिल। इरिथ्रोसिटिक साइकिल किसके अंदर प्रॉपर तरीके से चलेगी? आरबीसी के अंदर, ठीक है ना। इरिथ्रो को मीन्स क्या होता है? रेड ब्लड सेल्स हैं। और गमेटोगोनी भी एक साइकिल अलग तरीके से चलेगी, कैसे चलती है ये चीज़ को समझेंगे, ठीक है ना। अब यहाँ पर समझिएगा, जो प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी है, ठीक है ना, तो इसमें जो साइकिल इसकी चलती है, ठीक है ना, तो कैसे चलती है? ये डिवीजन के द्वारा चलती है, ठीक है ना, जिसमें साइजो का मीन्स क्या होता है? डिवीजन या कि स्प्लिट होना, और गोनी के मीन्स क्या होता है? रिप्रोडक्शन। तो इसमें जो साइकिल अपने ये प्रोड्यूस करेगा तो एक डिवीजन के रूप में प्रोड्यूस करता है, ठीक है। कैसे? जो स्पोरोजॉइट्स हैं, ठीक है ना, लीवर के अंदर पहुंचा, जैसे वाइड किया, ठीक है, लीवर के अंदर पहुंचा और पहुंचने के बाद जो प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी वो साइकिल स्टार्ट कर देता है और ये साइकिल विद इन वन आवर्स में प्रोड्यूस होने लगती है बॉडी के अंदर, ठीक है। और स्पोरोजॉइट्स को क्या करेगा, डायरेक्टली इंटर कर देगा और ये कहाँ पहुँच जाएगी, लीवर में। अब यहाँ पर क्वेश्चन ये जनरेट होता है कि ये लीवर तो एक बड़ा सा आर्गन है, उसमें भी बहुत सारी सेल्स होती है, ठीक है, कुफर सेल्स है, पेरेन्काइमल सेल्स है, स्टिलेटर सेल्स है, बट इसकी जो साइकिल चलती है तो किस सेल्स में चलती है, पैरेन्काइमल सेल्स में, जिसको हिपैटोसाइट्स भी बोला जाता है, क्लियर। तो ये पैरेन्काइमल सेल्स को पकड़ेगा और उस पैरेन्काइमल सेल्स को डैमेज करना स्टार्ट कर देता है, ठीक है ना। अब ये स्पोरोजॉइट्स जो एंट्री हुआ है इसके अंदर, लीवर के अंदर, तो करेगा क्या कि ये स्पिंडल फॉर्म में प्रोड्यूस होगा, ठीक है ना। मतलब कि इसके अंदर जैसे एंट्री किया तो किस फॉर्म में ये बनना स्टार्ट हो गया है, स्पिंडल फॉर्म में, ठीक है ना। स्पिंडल शेप में ये बनेगा और ये स्पिंडल के फॉर्म में धीरे धीरे प्रोड्यूस होगा और किस फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा, राउंड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। जैसे ये स्पिंडल में गया और स्पिंडल से ये किस में कन्वर्ट हो गया, राउंड फॉर्म में, ठीक है।
क्लियर समझिएगा। अब यहाँ पर कंडीशन ये होती है कि जो प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी साइकिल चल रही है तो किस रूप में चल रही है, डिवीजन के रूप में चल रही है। तो इसके अंदर ये अपना न्यूक्लियस को क्या करेगा, मल्टीप्लाई करेगा और डिवीजन करेगा, और क्या किस में डेवलप हो जाता है, साइजोंट में डेवलप हो जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ से जो स्पोरोजाइट्स था, ठीक है ना, स्पोरोजाइट्स इसमें एंट्री किया, स्पिंडल फॉर्म में कन्वर्ट हुआ, ठीक है ना। और जब स्पिंडल फॉर्म में ये कन्वर्ट होता है तो स्पिंडल से फिर ये राउंड फॉर्म में जब कन्वर्ट होता है किसके अंदर, लीवर सेल्स के अंदर, और उसी को क्या बोला जा रहा है यहाँ पर, साइजोंट। किसके अंदर, लीवर के अंदर। ये चीज़ को समझिएगा, ठीक है। और जो साइजोंट होता है जब इसका डिवाइडेशन होता है तो बीस हज़ार से लेकर के पचास हज़ार फिर मीरोजॉइड्स बनाने का काम करता है, इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है। स्पोरोजाइट से एंट्री किया, स्पोरोजाइट से एंट्री करने के बाद साइजोंट बना, और साइजोंट क्या करता है, बीस हज़ार से पचास हज़ार मीरोजॉइड्स बनाता है, ठीक है। अब मीरोजॉइड्स फिर आगे होता क्या है कि ये मीरोजाइट्स फिर ब्लास्ट करेगा, ठीक है, मीरोजॉइड्स जो है ब्लास्ट करेगा, और ब्लास्ट करके जब ये लीवर सेल्स को पूरी तरीके से इफेक्ट कर देगा और ब्लास्ट हो करके बाहर निकलेगा, ठीक है। मीरोजॉइड से लीवर सेल से ब्लास्ट करके कहाँ निकलेगा, बाहर निकलेगा। तो बाहर निकलने के बाद ये ब्लड सर्कुलेशन में जाएगा, ठीक ना, ब्लड स्ट्रीम में जाएगा और सर्कुलेट होना स्टार्ट कर देगा, ठीक है ना। अब आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे कि जो प्री इरिथ्रोसिटिक साइकिल होती हैं, ठीक है ना, तो जो इसमें स्पीसीज अपनी साइकिल प्रॉपर तरीके से कंप्लीट कर रही है, कैसे करती है कि एट डेज़ में जो है तो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स कंप्लीट करती है, ठीक है, प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम सिक्स डेज में कंप्लीट करती है, प्लाज्मोडियम मलेरी जो है तो थर्टीन टू सिक्सटीन डेज में, लेटर देन जो प्लाज्मोडियम ओवेल है नाइन डेज में कंप्लीट करती है। तो कंपटीशन में क्वेश्चन यहाँ से जनरेट होता है कि कौन सी स्पीसीज कितने दिन में साइकिल कंप्लीट करती है, ये चीज़ को नोट करके रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन जनरेट होता है, ठीक है। अब यहाँ पर जो हम एक्सप्लेन कर रहे थे, ठीक है, कि जब ये साइजोंट बना और साइजोंट फिर क्या होता है, बीस हज़ार से जब पचास हज़ार मीरोजॉइंट्स को अपने अंदर कंटेन करता है, फिर ये मीरोजॉइड्स क्या होता है, ब्लास्ट होगा, ठीक है ना, मतलब कि जो हिपैटोसाइट सेल्स हैं वो इफेक्ट हुई और वहाँ से इसको ब्लास्ट करेगा, तोड़ेगा, बाहर निकलेगा रैप्चर करके, और कहाँ पहुँचेगा, ये ब्लड स्ट्रीम में पहुंचेगा। अब ब्लड स्ट्रीम में क्या प्रेजेंट होता है, आरबीसी है, ठीक है ना, सेल्स प्रेजेंट होती है जिसमें से आरबीसी के इसका ये टारगेट रहता है। आरबीसी को पकड़ेगा और अपनी साइकिल फिर किसके अंदर स्टार्ट कर देगा, ये आरबीसी के अंदर स्टार्ट कर देता है, ठीक है। यहाँ पर यही पॉइंट लिखा है कि लीवर सेल्स को रैप्चर किया और मीरोजॉइड से रिलीज करेगा और कहाँ पहुँचेगा, ब्लड स्ट्रीम में पहुँचेगा, क्लियर। अब यहाँ पर जो ये साइकिल थी, तो ये कौन सी साइकिल थी, प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी साइकिल थी, ठीक है। अब सेकंड जो साइकिल स्टार्ट होती है फिर इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी, मतलब अब किसके अंदर साइकिल ये चलेगी, आरबीसी के अंदर चलेगी, ठीक है। अब जो मीरोजॉइड्स था प्री इरिथ्रोसिटिक साइकिल से रिलीज होता है और साइजोगोनी की प्रोसेस करना कहाँ स्टार्ट कर देता है, किसके अंदर, रेड सेल्स के अंदर करता है, ठीक है। अब एक चीज़ को यहाँ पर समझने वाली बात ये है कि जो ये प्लाज्मोडियम है तो ये अपना टारगेट आरबीसी को ही क्यों बनाता है, ठीक है। आरबीसी को बनाने के लिए इसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि इसके लिए प्लाज्मोडियम के लिए आरबीसी में एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है, ठीक है ना, जिसको बोलते हैं ग्लाइकोफोरिन, ठीक है ना। ये प्रोटीन प्रेजेंट होता है। ये कैसा प्रोटीन होता है, ये malaria के लिए एक रिसेप्टर प्रोटीन है, ठीक है। ये चीज़ को मेंशन करके रखिएगा क्योंकि कंपटीशन भी उसे ये सबसे मस्ट क्वेश्चन है कि आरबीसी को ही क्यों टारगेट किया, क्योंकि आरबीसी में एक प्रोटीन प्रेजेंट होता है जिसको बोलते हैं ग्लाइकोफोरिन, और ग्लाइकोफोरिन malaria के लिए एक रिसेप्टर प्रोटीन होता है जो कि आरबीसी को टारगेट बनाता है, ठीक है। अब ये आरबीसी को को पेनिट्रेट करेगा, आप पेनिट्रेट करके उसके अंदर जाएगा, ठीक है, और जो स्टेज आरबीसी के अंदर चलती है, ठीक है ना, तो कौन कौन सी चलेगी सिर्फ समझ समझेंगे, ठीक ना। डिटेल्स ओवरव्यू में साइकिल एक्सप्लेन करेंगे, लिटिल बिटवीन कंफ्यूजन नहीं होगा आपको। स्टेज जो चलेगी ट्रोपोजॉइड्स की, साइजोंट की और मीरोजॉइड्स की, थ्री स्टेज किसके अंदर चलती है, आरबीसी के अंदर चलेगी। और ये जो स्टेज होती है तो सिक्स टू ट्वेंटी फोर आवर्स में मीरोजॉइड्स क्या होता है, रेड सेल्स के अंदर अपनी साइकिल को प्रोड्यूस करके बाहर भी निकल जाता है, ठीक है। अब इसमें होता क्या है, इस चीज़ को समझिए, रेड सेल्स को रप्चर किया और मीरोजॉइड्स को बाहर निकाल दिया, ठीक है, और बाहर निकाल के फिर क्या करता है, न्यू रेड ब्लड सेल्स को भी पकड़ता है, क्योंकि एक बार अपनी साइकिल कंप्लीट करता है, फिर बाहर निकलेगा, फिर अपनी साइकिल को रिपीट करने के लिए न्यू आरबीसी को पकड़ेगा, फिर फिर से अपनी साइकिल कंप्लीट करेगा। इस तरह के बार बार साइकिल आरबीसी के अंदर होती है, ठीक है। तो एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी फिर क्या होती है, बार बार रिपीट हो रही है, क्लियर। अब यहाँ पर होता क्या है कि ये आरबीसी के अंदर साइकिल कंप्लीट हो गई, अब कहाँ साइकिल चलेगी, गमेटोगोनी की, ठीक है ना। गमेटोगोनी की साइकिल कैसे चलती है कि अब क्या बन गया, मीरोजॉइड्स क्या बनता है, फिर होता है गमेटो बनता है, गमेटोसाइट्स, ठीक है ना। अब मीरोजॉइड्स क्या करता है कि जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी है develop into the male and female gametocytes है, दो मेल और फीमेल गैमेटोसाइट्स को डेवलप करता है, ठीक है। और ये जो गैमेटोगोनी की साइकिल होती है तो ये एसेक्सुअल मतलब कि ह्यूमन के अंदर ही स्टार्ट हो जाती है, ठीक है ना, जिसमें से माइक्रो गैमेटोसाइट्स और माइक्रो, ठीक ना, माइक्रो का मीन्स क्या होता है, लार्ज, दो यहाँ पर अपना मेल और फीमेल प्रोड्यूस करता है, जिसमें से, ठीक है, कि जो रेड ब्लड सेल्स हैं वो capillaries of the internal organ जैसे स्प्लीन और बोन मैरो, ये दोनों के अंदर क्या हो जाती है, डेवलप होना स्टार्ट हो जाती है। क्लियर। तो होता क्या है कि ये जो मैच्योर गैमेटोसाइट्स होता है ओनली यही क्या होता है, रेड ब्लड सेल्स के अंदर प्रोड्यूस होता है। ओवरव्यू करेंगे तो कंफ्यूजन नहीं होगा, इस चीज़ को समझिएगा। माइक्रो गैमेटोसाइट्स क्या करता है, कैसा होता है, स्मॉलर साइज का होता है और इसका जो साइटोप्लाज्म है लाइट ब्लू कलर का है, ठीक है। और माइक्रो जो होता है कैसा होता है, ये लार्जर है और साइटोप्लाज्म कैसा है, डीप ब्लू है, जबकि इसका न्यूक्लियाई कैसा है, स्मॉल है। क्लियर। तो यहाँ पर आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ को एक्सप्लेन करेंगे आपको, ठीक है। यहाँ पर समझिए, रिवीजन कर रहे हैं यहाँ पर कि जो स्पोरोजॉइट्स था एंट्री किया ब्लड से होते हुए कहाँ पहुँचा, लीवर के अंदर पहुँचा, ठीक है। अब यहाँ पर ये स्पिंडल फॉर्म में था, स्पिंडल के फॉर्म के बाद राउंड फॉर्म में जैसे कन्वर्ट हो जाता है तो साइजोंट बन जाता है। अब ये साइजोंट क्या करेगा, बीस हज़ार से पचास हज़ार इस अपने अंदर साइजोंट जो होता है मीरोजॉइट्स को कंटेन करके रख लेता है। साइजोंट जो होता है मीरोजॉइट्स में कन्वर्ट होता है। अब ये मीरोजॉइट्स क्या करेगा, लीवर की जो सेल्स होती है उसको रप्चर करेगा, तोड़ेगा और बाहर निकलेगा, ठीक है। बाहर निकलने के बाद किसका टारगेट बनाएगा ये, आरबीसी का। आरबीसी के अंदर ये पेनिट्रेट होगा जो मीरोजाइट्स हैं, ठीक है। आरबीसी के अंदर पेनिट्रेट होने के बाद अपनी साइकिल कंप्लीट करेगा, प्राइमरी स्टेज आएगा, सेकेंडरी स्टेज आएगा, ठीक है। देन इसके बाद जैसे ही आगे की ओर बढ़ेगा तो इसके अंदर जो साइकिल चल रही है इरिथ्रोसाइटोगोनी की साइकिल चलती है, ठीक है। तो कंडीशन होती क्या है कि जो ट्रोपोजाइट्स है, साइजोंट और मीरोजाइट, तीन स्टेज आरबीसी के अंदर चल रही है। अब ये मीरोजाइट्स क्या करेगा, रिलीज होगा और रिलीज होने के बाद गमेटोगोनी की साइकिल चलना स्टार्ट कर देगा। गमेटोगोनी में गमेटोसाइट्स को रिलीज करेगा और यहाँ पर दो गमेटोसाइट्स प्रोड्यूस होते हैं, एक होता है मेल और एक होता है फीमेल, जिसको माइक्रोगैमेटोसाइट्स और माइक्रोगैमेटोसाइट्स बोला जाता है, ठीक है।
तो होता क्या है कि जब इसमें से आरबीसी से ये बाहर निकला, ठीक है, तो गैमेटोसाइट्स क्या करता है, फिर ये अपना आगे की ओर बढ़ेगा, ठीक है, और मेल और फीमेल दो गैमेटोसाइट्स बनाया। अब ये गैमेटोसाइट्स ब्लड के अंदर सर्कुलेट हो रहा है, ठीक है ना, अब ब्लड के अंदर ये सर्कुलेट हो रहा है। फिर अनदर एक हेल्दी मॉस्किटो आएगा और जो इन्फेक्टेड पेशेंट है इसमें से, तो उसको वाइट करेगा और वाइट करने के बाद फिर एज अ मील के रूप में ब्लड को कंज्यूम करेगा, फिर से सक करेगा और फिर अपने अंदर जो ये साइकिल चलाना स्टार्ट करेगा। तो किसकी साइकिल चलेगी, मॉस्किटो की, ठीक है। तो जब मॉस्किटो के के अंदर जो साइकिल चलना स्टार्ट होती है तो जो माइक्रोगैमेटोसाइट्स और माइक्रोगैमेटोसाइट्स दो होती हैं, ठीक है। तो जो माइक्रो होता है, ठीक है ना, तो ये मेल है और जो माइक्रो होता है ये फीमेल है। तो माइक्रोगैमेटोसाइट्स माइक्रोगैमेटोसाइट्स दोनों को क्या होगा, फ्यूज करेगा, फर्टिलाइजेशन होगा और फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या करेगा कि ऊकाइनेट का प्रोड्यूस कर देगा, मतलब कि ऊकाइनेट में कन्वर्ट हो जाएगा और ऊकाइनेट में कन्वर्ट होने के बाद फिर ये ऊसिस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ऊसिस्ट में जब कन्वर्ट होगा तो इसका लार्जमेंट होगा, इनलार्जमेंट होगा और इनलार्जमेंट होने के बाद ये जो ऊकाइनेट है, ठीक है ना, तो जो मॉस्किटो का, का गट होता है, गट मतलब कि स्टोमक है, स्टोमक के गट में ये जाएगा और उसके एपिथेलियम सेल्स को रैप्चर करेगा और उसको पेनिट्रेट करेगा और पेनिट्रेट करके बाद वो सिस्ट बनाएगा और जब वो सिस्ट में प्रोड्यूस होगा तो फिर ये वो सिस्ट में किस रैप्चर होगा और रैप्चर होकर के फिर क्या रिलीज़ कर देता है, स्पोरोजॉइट्स। तो अब ये स्पोरोजॉइट्स को रिलीज़ किया वो सिस्ट, अब ये लार्ज अमाउंट में स्पोरोजॉइट्स क्या होगा, सर्कुलेट होकर के फिर से कहाँ पहुँच जाएगा, जो मॉस्किटो है, मॉस्किटो के सलाइवरी ग्लैंड में ये जा करके अडहियर हो जाएगा, चपक जाएगा, ठीक है। अब ये जब अडहियर हो जा, जाएगा स्पोरोजॉइट्स, अब ये malaria की कंडीशन पूरी कंप्लीट हो गई, ठीक है ना, इसकी साइकिल पूरी कंप्लीट हो गई। अब ये करेगा क्या, जो मॉस्किटो है तो ये फिर से किसी अनदर हेल्दी पर्सन को पकड़ेगा और उसको बाइट करेगा और यहाँ से अपने मीरोजॉइड्स को फिर से रिलीज़ कर देगा और एज अ मील के रूप में ब्लड को सक करेगा और फिर अपनी साइकिल स्टार्ट करेगा। तो ऑल ओवर ये पूरी साइकिल चलती रहती है इसी तरीके से, ठीक है ना। तो ये मैंने एक्सप्लेन करने की कोशिश किया, इसमें से कंफ्यूजन होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
ठीक है, तो यहाँ पर वही चीज़ मेंशन हुआ है, क्लियर, जो हमने एक्सप्लेन किया। अब यहाँ पर जो क्वेश्चन जनरेट होता है ये चीज़ को समझिए, ठीक है, जो क्वेश्चन जनरेट होता है ये चीज़ को समझिए कि जब एक जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी साइकिल चलती है उस कंडीशन में जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम ओवेल है, ठीक है ना, इनका इन्फेक्शन क्या होता है कि जब साइकिल लीवर में चलती रहती है तो इनका इन्फेक्शन होता क्या है कि कुछ आ, मतलब कि जो मीरोजॉइड्स होते हैं तो चालाक टाइप के होते हैं, तो ये क्या करती हैं कि इनहिबिट हो जाती हैं जा कर के, ठीक है ना। कुछ जो स्पोरोजॉइड्स होती हैं तो वो जो सेल्स होती है, लीवर की सेल्स होती है, वहाँ जा कर के चिपक जाते, अडहियर हो जाती हैं, ठीक है ना, और ना तो अपना मल्टीप्लिकेशन करते हैं और ना कोई अनदर तरीके से प्रोसेस कर देती हैं। तो इस स्टेज को क्या कहा जाता है, रेस्टिंग स्टेज बोला जाता है या कि डोरमेंट फेज बोला जाता है, ठीक है। मतलब कि ये रेस्टिंग स्टेज में चले जाती हैं और ना ही अपना एसेक्सुअल प्रोसेस करते हैं और ना ही मल्टीप्लिकेशन करते हैं, सिर्फ क्या करते हैं, एक रेस्टिंग स्टेज में जा कर के रेस्ट करते हैं। तो इसी स्टेज को क्या कहा जाता है, रेस्टिंग स्टेज या कि डोरमेंट फेज कहा जाता है। डोरमेंट का मीन्स क्या होता है, इनएक्टिव फेज, मतलब कि किस में पहुंच गया है, ये इनएक्टिव फॉर्म में पहुंच गया है। अब होता क्या है, यही जो डोरमेंट फेज है, इनएक्टिव फेज है, तो इसी को क्या कहा जाता है, हिप्नोजॉइड्स कहा जाता है। तो क्वेश्चन यहाँ से जनरेट होता है कि व्हाट इज़ द hypnozoites, तो आप एक्सप्लेन कर सकते हैं कि जो प्लाज्मोडियम वाइवेक्स और प्लाज्मोडियम ओवेल का जो इन्फेक्शन प्रोड्यूस होता है, जो साइकिल चलती रहती है, तो कुछ जो स्पोरोजॉइड्स होते हैं वो स्पोरोजॉइड्स जा कर के कहाँ पहुँच जाते हैं, रेस्टिंग स्टेज में पहुँच जाते हैं और डोरमेंट फेज में वहाँ बने रहते हैं। तो उसी फेज को क्या कहा जाता है, हिप्नोजॉइड्स या कि कहा जाता है। और यूजुअली ये मतलब कि टू टू, ठीक है ना, टू टू थ्री ईयर तक ये अपना रेस्टिंग स्टेज करते हैं। और फिर जैसे ही मतलब कि किसी टाइप का क्या होता है, इम्यूनिटी फॉल होती है किसी कारणवश, तो फिर ये क्या करते हैं कि रीएक्टिवेट हो जाते हैं, ठीक है, मतलब कि दोबारा से वहाँ पर अपना एक एक्टिवेशन प्रोसेस दिखाएंगे और जिस तरह की साइकिल चलती है वो फिर स्टार्ट कर देते हैं। फिर साइजोंट मतलब जब ये रीएक्टिवेट होगा साइजोंट बनेगा। अब साइजोंट क्या करेगा, फिर मीरोजॉइड्स को रिलीज करेगा, वही जो अभी एक्सप्लेन किया हमने। अब ये मीरोजॉइड्स क्या करेगा, फिर से रेड ब्लड सेल्स को अटैक करेगा, क्योंकि इसका टारगेट क्या है, रेड ब्लड सेल्स को ही इफेक्ट करना। रेड ब्लड सेल्स को ये पकड़ेगा, ठीक है ना, और ये फिर अपनी प्रोसेस स्टार्ट कर देता है। तो इस प्रोसेस को फिर रिलैप्सिंग ऑफ malaria कहा जाता है, ठीक ना, रिलैप्सिंग ऑफ malaria के रूप में ये रिस्पॉन्सिबल होता है। क्लियर।
अब यहाँ पर जो एक जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी है, तो ये जो रेस्टिंग स्टेज की प्रोसेस चलती है, तो जिसमें जो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम और प्लाज्मोडियम मलेरी होता है, इसके लिए एब्सेंट होता है, ये अपना रेस्टिंग स्टेज नहीं बनाती हैं। क्लियर। अब होता क्या है, ये चीज़ को समझिएगा कि relapsings do not occurs in the malaria caused by the falciparum and malariae. जब ये अपना रिलैप्सिंग स्टेज नहीं बनाते हैं तो ये इन्फेक्शन भी कोजेस नहीं करते हैं, ठीक है। एक चीज़ को और यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, हमने यहाँ टर्म मेंशन किया है एक प्री पेटेंट पीरियड, ठीक ना, यह प्री पेटेंट फेज है, इसको आप कह सकते हैं लेटेंट फेज भी बोल सकते हैं। क्लियर। एक यहाँ पर होता है प्री पेटेंट पीरियड या प्री पेटेंट फेज, ठीक ना। ये होता क्या है, ये चीज़ को समझिएगा, छोटी सी डिफिनीशन है कि जब मॉस्किटो बॉडी में एंट्री करता है और एंट्री करने के बाद ध्यान समझिएगा, जब मॉस्किटो यहाँ पर बॉडी में एंट्री करता है तो पेरिफेरल जब ब्लड स्मीयर आप तैयार करती हैं तो वहाँ तक डिटेक्ट होने की जो प्रोसेस होती है उसी को क्या कहा जाता है, प्री पेटेंट फेज कहा जाता है, ठीक है। जब मतलब कि मॉस्किटो एंट्री किया, अपनी पूरी लाइफ साइकिल को कंप्लीट किया और कंप्लीट करने के बाद उसको इन्फेक्शन हो गया उस पर्सन को, अब वहाँ से आप सिंपल लेकर के उसकी जब ब्लड स्मीयर करेंगे, देखेंगे तो जो इन्फेक्शन आपको डिटेक्ट हो रहा है, उसका स्पीसीज जो डिटेक्ट हो रही है, ठीक ना, उसी को क्या कहा जाता है, प्री पेटेंट पीरियड। क्लियर, ये चीज़ को समझिए। यही पॉइंट यहाँ पर मेंशन है, ठीक है, कि इन एक्टिव फॉर्म में पैरासाइट्स कुछ हैं यहाँ पर और कुछ डोरमेंट फेस में चले गए हैं। तो जो डोरमेंट फेस में चले जाते हैं वो लीवर में जा कर के रेस्टिंग स्टेज में रहेंगे डो फेस में, फिर ये रीएक्टिवेट होंगे और रीएक्टिवेट होकर के आरबीसी में रिलीज को अटैक करेंगे और फिर अपनी ये प्रोसेस स्टार्ट करेंगे, ठीक ना। तो इसी को क्या बोला जाता है, डोरमेंट फेज है। क्लियर, तो ये चीज़ को समझिएगा। अब यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है, कुछ यहाँ पर जो क्वेश्चन जनरेट होते हैं चीज़ को समझिएगा कि जो कंपटीशन में क्वेश्चन पूछा जाता है कि malaria का इन्फेक्टिव फॉर्म कौन सा होता है और डायग्नोस्टिक फॉर्म कौन सा होता है, ये चीज़ को समझिए, ठीक है। तो जो malaria का इन्फेक्टिव फॉर्म कौन कौन से होते हैं, एक होता है यहाँ पर जो स्पोरोजाइट्स हैं। तो ये स्पोरोजाइट्स ह्यूमन के लिए जो malaria का क्या होता है, ये इन्फेक्टिव फॉर्म होता है, मतलब कि पर्सन के लिए जो इन्फेक्टिव फॉर्म बनेगा उसको क्या बोलेंगे हम, स्पोरोजाइट्स बोलेंगे। अब जो मॉस्किटो के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म होगा तो उसको क्या बोलते हैं, गैमेटोसाइट्स बोलते हैं, ठीक ना। ये चीज़ को ध्यान से समझिएगा कि जो ह्यूमन के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म बनेगा तो उसको बोलेंगे क्या, स्पोरोजाइट्स, और जो मॉस्किटो के लिए इन्फेक्टिव फॉर्म बनेगा तो उसको क्या बोलेंगे आप, गैमेटोसाइट्स बोलेंगे। ये चीज़ को भी अपने माइंड में रखिएगा, ठीक है। तो ये साइकिल यहाँ पर मेंशन करने का उद्देश्य यही था। क्लियर।
अब आगे बढ़ेंगे। अब यहाँ पर ओवरऑल साइकिल समझ में आ गई होगी आपको। तो अब यहाँ पर जो ये स्पीसीज हैं तो कुछ पेरिफेरल स्मीयर में दिखाई कैसे देता है, ये चीज़ को समझिए, ठीक है। वाइवेक्स है, ओवेल है, मलेरी है और फैल्सीफेरम है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने एक्सप्लेन किया कि ये जो प्लाज्मोडियम है तो किसको टारगेट करता है ये, आरबीसी को, ठीक है ना। तो होता क्या है कि जब आरबीसी इन्फेक्शन होगा आरबीसी को, तो आरबीसी क्या क्या हो जाएगी, स्वेल हो जाएगी, फूल जाएगी, ठीक है ना, स्वेलिंग होगी तो उसका साइज़ क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो जो वाइवेक्स होता है तो आरबीसी के अंदर कैसा दिखाई देता है, ये रिंग फॉर्म में दिखाई देता है। अब ये रिंग फॉर्म में क्यों दिखाई देता है, इसके पीछे रीजन है, आगे एक्सप्लेन करेंगे, ठीक है। और ये जो ओवेल होता है ये भी रिंग फॉर्म में दिखाई देता है। बट एक चीज़ ये समझिएगा कि जो वाइवेक्स है, ओवेल है, ठीक है ना, और यहाँ पर मलेरी है, तो उस कंडीशन में होता क्या है कि जो उसमें रिंग फॉर्म दिख रहा है तो एक भी दिख सकता है या एक से अधिक भी दिख सकता है। बट यहाँ पर देखेंगे कि जो वाइवेक्स है और ओवेल है तो इनका साइज़ क्या होता है, आरबीसी का साइज़ क्या हो रहा है, इनलार्जमेंट हो रहा है। जबकि जो मलेरी है और फैल्सीफेरम है इनका साइज़ क्या हो रहा है, यहाँ पर नॉर्मल रहेगा, ठीक ना, नॉर्मल ही कंडीशन में रहेगा, बट इसके अंदर रिंग फॉर्म हो जाता है। तो जो मलेरी है उसके अंदर एक रिंग आपको दिखाई दे रही है, जबकि जो फैल्सीफेरम होता है उसमें मल्टीपल रिंग दिखाई देती है। क्लियर, ये चीज़ को समझिएगा। अब डायग्नोस्टिक जब करेंगे, क्लियर समझिएगा, जब डायग्नोस्टिक करेंगे इसको तो सिर्फ चार स्टेज ही डायग्नोस्टिक की जाती है, चार स्टेज ही दिखाई देता है। एक तो रिंग फॉर्म होता है, एक ट्रोपोजाइट्स है, एक साइजोंट फॉर्म है और एक गैमेटोसाइट्स हैं, ठीक है ना। यही चार स्टेज आप माइक्रोस्कोपी में ऑब्जर्व करके देखेंगे। क्लियर, यहाँ पर भी यही स्टेज है कि प्लाज्मोडियम जो होता है, वाइवेक्स है, फैल्सीफेरम है, ठीक है, मलेरी है और ओवेल है। तो जो अर्ली ट्रोपोजाइट्स बनता है, ठीक है, इस चीज़ को समझिएगा, जो अर्ली ट्रोपोजाइट्स बना तो उस कंडीशन में होता क्या है, ये रिंग फॉर्म में बनेगा और ये जो लास्ट में जा करके, ठीक ना, इस कुछ इस तरीके से, ठीक है, यहाँ पर जा कर के एक रिंग बनाता है। तो इस जो एक वहाँ पर बीट के रूप में आपको दिख रहा होगा, तो ये क्या होता है, इसका न्यूक्लियस होता है। क्लियर, किसका न्यूक्लियस होता है, malaria parasites का, ठीक है। और जो फैल्सीफेरम होता है उसमें मल्टीपल रिंग प्रोड्यूस होती है। क्लियर, मलेरी में भी सिंगल रिंग आपको दिखाई देगी और ओवेल में भी आपको सिंगल रिंग दिखाई देती है। ट्रोपोजाइट्स जो है, ठीक ना, एक तो अर्ली हो गया और एक होता है लेट ट्रोपोजाइट्स हैं, ठीक है। जो लेट ट्रोपोजाइट्स होता है तो कुछ इस तरीके से इरेगुलर फॉर्म में आपको दिखाई देगा, किस कंडीशन में, वाइवेक्स के रूप में। जबकि फैल्सीफेरम में कैसा दिखाई देता है, स्टिपलिंग फॉर्म में दिखाई देता है।
और इसमें छोटे छोटे आपको ग्रेनुल्स नज़र आएंगे, ठीक है, कुछ इस तरीके से। जबकि जो मलेरिया होता है इसमें बैंड फॉर्म आपको दिखाई देगा इसका, क्लियर। साइजोंट जो है तो स्पिंडल फॉर्म में, जब ये लीवर की स्टेज में रहेगा तो स्पिंडल फॉर्म में रहेगा, फिर आगे की ओर बढ़ेगा तो मलेरिया में भी आपको इस तरीके से दिख रहा होगा, ठीक है ना, और ओवेल में इस तरीके से। जो गैमेटोसाइट्स होता है, ये चीज़ को ध्यान समझिएगा, गैमेटोसाइट्स जो है जिसमें प्लाज्मोडियम वाइवेक्स हैं, तो ये क्या करता है, इसका जो साइटोप्लाज्म है पूरा इसको कवर करता है और यहाँ पर एक छोटा सा अपना एक रेड कलर का क्रोमेटिन प्रोड्यूस कर देता है। जबकि जो फैल्सीफेरम होता है तो ये जो आरबीसी के सेल्स होती हैं तो ये आरबीसी के सेल्स को चारों तरफ से प्रोड्यूस होकर के बाहर निकल जाता है, इसके अंदर बनेगा और इसको बाहर निकल के आ जाएगा। और ये किस फॉर्म में जाता है, ये क्रिसेंट ये कह सकते हैं या कि बनाना शेप में ये प्रोड्यूस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर मेल और फीमेल दोनों होते हैं, इसको समझिएगा, क्लियर। अब एक चीज़ यहाँ पर एक्सप्लेन करेंगे, जो क्वेश्चन जनरेट होता है ये चीज़ को समझिएगा कि ये आरबीसी के अंदर गया, ठीक है, और आरबीसी के अंदर क्या होता है कि हीमोग्लोबिन होता है, ठीक है ना। तो जब ये प्लाज्मोडियम का इन्फेक्शन लीवर में प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है ना, जब तक ये अपना लीवर में साइकिल कंप्लीट करेगा, जिसको बोलते हैं प्री इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी, तो उस कंडीशन में ये कैसा होता है, नॉन पिगमेंटेड होता है, क्योंकि इसमें किसी प्रकार का क्या रहेगा, पिगमेंट प्रोड्यूस नहीं होगा, ठीक है। जबकि ये जब अपना साइकिल किस में कंप्लीट करेगा, एरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी में, आरबीसी के अंदर साइकिल कंप्लीट करेगा, तो ये पिगमेंटेड फॉर्म में बन जाएगा, ठीक है ना। क्यों पिगमेंटेड फॉर्म में जा रहा है, क्योंकि आरबीसी में क्या प्रेजेंट है, हीमोग्लोबिन, और हीमोग्लोबिन क्या होता है कि ये कलर देने का काम करता है, जिसके कारण आरबीसी रेड कलर की होती है। तो ये हीमोग्लोबिन को कंज्यूम करेगा। अब जब ये हीमोग्लोबिन को कंज्यूम करेगा, खाना स्टार्ट करेगा एज आ फूड के रूप में, तो ये malaria फिर पिगमेंटेड हो जाता है और इसी को क्या बोलते हैं, हीमोजॉइन बोलते हैं, ठीक है। इस चीज़ को समझिएगा, क्लियर। जब ये आरबीसी के अंदर गया, ठीक है ना, और पिगमेंटेड फॉर्म में हो गया, तो इसी को क्या बोला जाता है, हीमोजॉइन, ठीक है ना। अब ये हीमोजॉइन क्या होता है, हीमोजॉइन एक तरह का क्या कह सकते हैं यहाँ पे, टॉक्सिक प्रोडक्ट होता है। जब ये प्लाज्मोडियम आरबीसी के अंदर गया और उसको खाया और वहाँ से एक तरह का सबस्टांस रिलीज करता है, उसी सबस्टांस को क्या बोला जाता है, हीमोजॉइन, ठीक है ना। अब ये हीमोजॉइंस जब आरबीसी से बाहर निकलेगा, ब्लड स्ट्रीम में आएगा, तो यही हीमोजॉइन के कारण भी क्या होता है, पेशेंट को फीवर आना स्टार्ट हो जाता है। जो फीवर आता है, ठीक है, तो फीवर कैसे आता है? ये चिल्स विथ फीवर आता है, ठीक है ना। जो फीवर आ रहा है तो कैसे आ रहा है? ये चिल्स विथ फीवर, मतलब कि ठंड दे करके बुखार आता है। तो जो ठंड दे करके बुखार आ रहा है तो ये हीमोजॉइंट टॉक्सिक सबस्टांस के कारण ही फीवर आता है। क्लियर। अब यहाँ पर ये चीज़ समझेंगे, जो ये है, ठीक है ना, प्लाज्मोडियम, इसमें कुछ जब माइक्रोस्कोपी करेंगे तो इसमें कुछ डॉट दिखाई देते हैं, जिसको बोलते हैं, एक सुपनर डॉट होता है, एक जीमेंस डॉट है, एक मोरा डॉट है, ठीक है ना। और ये आगे क्लियर समझेंगे, ठीक है। तो ये जो सुफना डॉट है और जीमेन डॉट है और मोरा डॉट होता है, इसी को क्या कहा जाता है? स्टिपलिन कहा जाता है। क्लियर, आगे देखेंगे। क्लियर। तो ये इस तरह की प्रोसेस होती है, तो ये टर्म को भी अपने माइंड में रखिएगा, यहाँ से भी क्वेश्चन जनरेट होता है। क्लियर। इट ये ऑल ओवर यहाँ पर देख चुके हैं क्या क्या होता है, इस चीज़ को समझ लिए। अब यहाँ पर आप मन क्या स्टार्ट कर रहे हैं, इसकी पैथोजेनेसिस, ठीक है ना, कि एक्चुअल में ये अपने अंदर बॉडी के अंदर कैसे डिजीज़ प्रोड्यूस कर रहा है, ये चीज़ को समझेंगे, ठीक है। तो पैथोजेनेसिस कुछ क्लिनिकल सिग्निफिकेंस भी देखेंगे कि जो एनाफिलिस मॉस्किटो होता है, ठीक ना, जो फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो होता है, तो ये इन्फेक्शन प्रोड्यूस कर रहा है एज अ वेक्टर के रूप में, ठीक है। और जो इसमें फीवर आता है तो किस तरह के फीवर आता है? इंटरमिटेंट के रूप में फीवर आता है। इंटरमिटेंट के रूप का मतलब क्या होता है कि हर एवरी थ्री डेज़ या कि फोर डेज़ बाद जो फीवर आ रहा है, ठीक है, तो उसी को क्या बोला जाता है? इंटरमिटेंट फीवर बोला जाता है, ठीक है, जिसका नाम दिया गया malaria. अब यहाँ से क्वेश्चन जो जनरेट होता है कि इसका इंक्यूबेशन पीरियड क्या क्या होता है, अलग अलग स्पीसीज का इंक्यूबेशन पीरियड होता है, ठीक है। अब इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है इसको समझिए, इसको तो एक्सप्लेन कर देंगे। इंक्यूबेशन पीरियड क्या होता है कि जब से मतलब कि कोई भी पैथोजन या कि कोई भी माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में एंट्री किया और एंट्री करने के बाद अपनी एक साइकिल कंप्लीट किया, देन इसके बाद एक साइन और सिम्टम्स दिखाई देता है, उसी को क्या बोला जाता है? इंक्यूबेशन पीरियड। तो जब बॉडी में जो साइन और सिम्टम्स दिखाई देता है तो जो साइन सिम्टम्स दिखाई दे रहा है तो वो किसकी ओर इंडिकेट करता है? ये पॉजिटिव फीडबैक की ओर इंडिकेट करता है। अगर जिस पैथोजन का साइन सिम्टम्स दिखाई नहीं देगा, लक्षण दिखाई नहीं देगा, तो उसका ट्रीटमेंट आप इजी तरीके से नहीं कर सकते हैं और वो as a vehicle, as a vector के रूप में वो बीमारी फैलाता रहेगा, ठीक है। तो ये चीज़ को समझेंगे। तो यहाँ पर जो इंक्यूबेशन पीरियड है स्पीसीज का अलग अलग है, जैसे वाइवेक्स, फैल्सीफेरम और ओवेल, ठीक ना, इन तीनों को जो इंक्यूबेशन पीरियड होता है टेन टू फोर्टीन डेज़ का होता है। मतलब कि दस से चौदह दिन के अंदर ये अपना पूरा साइकिल कंप्लीट करेगा बॉडी में और देन इसके बाद साइन और सिम्टम्स अपीयर कर देगा। नेक्स्ट यहाँ पर क्या है, मलेरिया, ठीक है ना। मलेरिया का इंक्यूबेशन पीरियड कितना होता है कि लगभग इसका वन मंथ पहुँच जाता है, ठीक है ना। ट्वेंटी एट डेज से थर्टी दिन का इसमें टाइम लगता है। क्लियर। क्लिनिकल फीचर्स क्या दिखाई देता है, ये चीज़ को समझिएगा कि इसमें फेब्राइल पैराजाइम्स की कंडीशन हो जाती है। फेब्राइल पैराजाइम्स क्या होता है कि इसमें तीन तरह की स्टेज होती है, एक होती है कोल्ड स्टेज, एक होती है हॉट स्टेज की और एक होती है शिफ्टिंग स्टेज की। तो मतलब कि इसका मीन्स ये होता है कि कभी आपको ठंडा आएगी, कभी आपको गर्मी लगेगी, इस तरह की जो प्रोड्यूस होती है स्टेज उसी को क्या बोला जाता है, फेब्राइल पैराजाइम्स है, ठीक है ना। होता क्या है कि जब कोल्ड बॉडी में हो रही है, ठीक ना, ठंड आ रहा है, तो पेशेंट कैसा फील करता है, इंटेंस इंटेंस कोल्ड फील करेगा और वो शिवरिंग की कंडीशन होगी उसको, ठीक ना। शिवरिंग का मतलब क्या होता है, बहुत ज़्यादा घबराहट होगी, ठीक ना, और ठंड लगेगी, उसी को बोला जाता है शिवरिंग, ठीक है। और हॉट स्टेज में क्या करता है ये कि जो पेशेंट होता है उसको हाई ग्रेड फीवर बॉडी में इंक्रीज होने लगता है। कितना पहुंच जाता है ये, 42 से लेकर के 46 डिग्री सेल्सियस का फीवर उसको पहुंच जाता है। क्लियर। हेडेक होगा, सीवियर हेडेक बना रहेगा, नोसिया होगी, ठीक है ना, वोमिटिंग कंडीशन होगी और जो इरिथ्रोसिटिक साइजोगोनी होती है, ठीक है, तो इस कंडीशन में जो फीवर आ रहा है तो 48 से बहत्तर घंटे के रूप में ये रिपीट होगा, जो अभी हमने एक्सप्लेन किया। तो इट वाज ये ऑल अबाउट दिस पैथोजेनेसिस. अब यहाँ पर एक चीज़ एक्सप्लेन करेंगे कि फेब्राइल आपको एक्सप्लेन कर दिया, एनीमिया की भी कंडीशन हो जाती है इसमें। एनीमिया की कंडीशन क्या हो जाती है, क्योंकि इसमें होता क्या है कि ये आरबीसी को टारगेट करता है। अब आरबीसी को जब ये टारगेट करेगा तो आरबीसी को ख़त्म करना स्टार्ट कर देता है। तो आरबीसी बॉडी में तो मिलियंस के रूप में प्रेजेंट होती है, तो ये आरबीसी सबसे ज़्यादा टूट टूट करके बाहर रिलीज़ होगी, जिसके कारण माइक्रोसिटिक नॉर्मोसिटिक माइक्रोसिटिक नॉर्मोसिटिक या कि हाइपोक्रोमिक की कंडीशन हो जाती है, ठीक है ना। मतलब कि आरबीसी का साइज चेंज हो जाएगा, ठीक है ना, या कि उसका आरबीसी का कलर भी कम हो जाएगा। क्लियर। तो ये प्रोसेस एनीमिया की कंडीशन हो जाती है। स्प्लीनोमेगाली और हिपैटोमेगाली ये भी दो क्लिनिकल सिम्टम्स दिखाई देती हैं। स्प्लीनोमेगाली मीन्स क्या होता है कि इनलार्जमेंट ऑफ द स्प्लीन, मतलब कि स्प्लीन का साइज बढ़ जाता है। कैसे? क्योंकि आरबीसी को ये इफेक्ट किया है, आरबीसी को ये इफेक्ट करता है, तो अब आरबीसी जो होती है तो वो डिकेइंग फॉर्म में हो जाएगी, तो डेथ फॉर्म में हो जाएगी। तो आरबीसी का ग्रेवयार्ड्स किसको कहा जाता है, स्प्लीन को। तो स्प्लीन के पास ये जाएगी, तो आरबीसी जब ये डेड फॉर्म में सबसे ज़्यादा आरबी स्प्लीन जो होती है तो आरबीसी को कंज्यूम करेंगी, जिसके कारण जो कंज्यूम करना स्टार्ट करेगी डेड फॉर्म में आरबीसी को, तो उसका साइज़ क्या हो जाता है, स्वेल हो जाता है, बढ़ जाता है, ठीक है। और हिपैटोमेगालिक मीन्स क्या होता है कि इनलार्जमेंट ऑफ द लीवर, ठीक ना। जो लीवर की सेल्स होती हैं और लीवर का जो साइज होता है तो नॉर्मल साइज से अधिक मात्रा में इंक्रीज हो जाता है, उसी को बोला जाता है हिपैटोमेगाली। इसमें होता क्या है कि जब ये लीवर सेल्स को डैमेज करना स्टार्ट कर देता है तो लीवर सेल्स को पूरी तरीके से ख़त्म करने का चांस बनता है, ठीक है। तो फिर इसके बाद वो रिलीज होकर कहाँ पहुँचता है, आरबीसी के अंदर पहुँचता है। तो उस कंडीशन में हिपैटोमेगाली भी देखने को मिलता है। क्लियर। कॉम्प्लिकेशन क्या क्या देखने को मिलता है यहाँ पर, इस चीज़ को समझेंगे कि जो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम होता है ये सबसे ज़्यादा डेंजरस होता है। चारों स्पीसीज़ की अगर हम बात करेंगे तो सबसे ज़्यादा ये होता है, जिसमें से पर्नीशियस malaria और ब्लैक वाटर फीवर कोजेस करने का काम करता है। क्लियर। क्वेश्चन पूछा है यहाँ से कि जो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम है तो वो किस तरह के कॉम्प्लिकेशन करता है, दो तरीके से, एक पर्नीशियस malaria करता है और एक ब्लैक वाटर फीवर करता है। तो कॉम्प्लिकेशन होता क्या है कि जो पर्नीशियस malaria है वो लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन करता है। लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन का मतलब क्या होता है कि जीवन में किसी भी टाइम और किसी भी स्टेज में क्या करता है, दोबारा से ये इन्फेक्शन दिखाई दे सकता है, उसी को बोला जाता है लाइफ थ्रेटनिंग कॉम्प्लिकेशन। और कभी कभार क्या होता है कि ये एक्यूट फैल्सीफेरम भी कोजेस करने का काम करता है, जिसको क्या कहा जाता है, किसके कारण हो रहा है ये, हैवी पैरासिटाइजेशन के कारण हो रहा है, मतलब कि सबसे ज़्यादा पैरासाइट्स का इन्फेक्शन बॉडी के अंदर है उसके कारण ये होता है। पर्नीशियस जो malaria है तो ये तीन तरीके से प्रोड्यूस हो सकता है बॉडी में। कैसे, एक होता है सेरेब्रल malaria, एक एल्जिड malaria और एक सेप्टीसेमिया malaria, ठीक है ना। इन तीनों को समझिए कैसे ये बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हो रहा है। जो सेरेब्रल malaria है तो ये ब्रेन में जो कैपिलरीज होती हैं, ठीक है ना, क्योंकि ये ब्लड स्ट्रीम से सर्कुलेट होकर के जा रहा है, तो ब्लड जो कैपिलरीज होती हैं ब्रेन की, तो उस कैपिलरीज को क्या कर देता है, ये ब्लॉक कर देता है, ठीक है। जब ये ब्रेन की कैपिलरीज को ब्लॉक कर देता है तो उस टाइम के क्या होता है यहाँ है कि ये प्रॉपर तरीके से ब्लड का सर्कुलेशन होता नहीं है। और जब प्रॉपर तरीके से ब्लड का ब्रेन में सर्कुलेशन नहीं होता है तो ब्रेन कैसा हो जाता है, कंजेस्टेड फॉर्म में हो जाता है, ठीक है ना। कंजेस्टेड फॉर्म में कैसे होता है ये चीज़ को समझिए। देखिए ये आपको ये नॉर्मल ब्रेन का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, ठीक है, नॉर्मल ये ब्रेन का स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसमें नॉर्मल तरीके से ब्लड का सर्कुलेशन होता है। अब ये ब्रेन कंजेस्टेड होता क्यों है? क्योंकि ये जब कैपिलरीज को ही क्या कर दिया है, प्लग कर दिया है, क्लोज कर दिया है, तो उस कंडीशन में जो ब्लड है, अब ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन है, तो प्रॉपर तरीके से ब्लड का सर्कुलेशन नहीं हो रहा है, तो हीमोग्लोबिन फॉल होगा या कि हीमोग्लोबिन इंक्रीज होगा, दोनों कंडीशन में होता है। तो यहाँ पर देखिए ध्यान से, जो ये सर्कुलेशन हो रहा है इसमें, तो जब ब्रेन में क्या हुआ, स्वेलिंग हुआ, तो एक्स्ट्रा वस्कुलर एडिमा कॉजेस हो गया, जिसके कारण हीमोग्लोबिन डिक्रीज हुआ और ब्रेन कंजेस्टेड की प्रोसेस हुई, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि अधिक मात्रा में अगर ये ब्लड सर्कुलेशन हो गया ब्रेन में, तो ब्रेन क्या हो गई, स्वेलिंग हो गई और वेनस के क्या हो जा, जाता है, कंजेक्शन हो जाता है वेंस का, ठीक है ना, कंजेस्टेड हो जाता है और हीमोग्लोबिन भी इंक्रीज हो जाता है। दो तरीके से यहाँ पर कंजेस्टेड की प्रोसेस हो रही है, जिसके कारण ये सेरेब्रल malaria होता है, ठीक है। करेक्टर क्या क्या देखने को मिल सकता है इसमें, लक्षण क्या क्या है, हाइपर पायरेक्सिया, ठीक ना। हाइपर पायरेक्सिया का मतलब क्या होता है, हाई ग्रेड फीवर देखने को मिलता है ब्रेन में, ठीक है ना, तो ब्रेन फीवर भी बोल सकते हैं इसको। तो यहाँ पर मोर देन 41 डिग्री सेल्सियस का फीवर देखने को मिलता है। कैपिलरीज को ब्लॉक कर दिया, पैरासिटाइज्ड इरिथ्रोसाइट भी, मतलब कि जो आरबीसी है उसमें सबसे ज़्यादा पैरासाइट्स प्रेजेंट रहेंगे और फ्रिक्वेंटली ये डेथ लीड भी कर सकता है, ठीक है ना। तो ये सभी किसमें प्रोसेस होती है, सेरेब्रल malaria में होती है। तो ये चीज़ को ध्यान रखिएगा कि जो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम होता है तो ये सेरेब्रल malaria कोज करने का काम करता है, ठीक है ना। और इसको ट्रीट किया जा सकता है कुछ थेरेपी दे करके। यहाँ पर देखिए ब्रेन में, ठीक है ना, ये जो आपको इंडिकेशन दिख रहा होगा, यहाँ पर कैपिलरीज की सप्लाई थी, ठीक है ना। और यहाँ पर क्या किया है, जब इसको प्लग्ड कर दिया, उसकी कैपिलरीज को ब्लॉक कर दिया, तो यहाँ की जो कैपिलरीज थी क्या हो गई हैं, वो दब गई हैं, ठीक है। तो ये डिजीज़ प्रोड्यूस होती है इस कंडीशन में। एक होता है एल्जिड malaria, ठीक है ना। एल्जिड malaria का मतलब क्या होता है, शॉक होता है, ठीक है, मतलब कि झटका लगना। इस जब ये सिम्टम्स बॉडी में दिखाई देने लगता है तो बॉडी में झटका लगेगा, थरथराहट होगी इस कंडीशन में। और कोल्ड क्लम्पी स्किन हो जाती है। कोल्ड क्लम्पी स्किन का मतलब क्या होता है कि जब इसमें स्वेटिंग होगी सबसे ज़्यादा और चिपचिपा बॉडी बनी रहेगी, जिसको बोलते हैं मॉइस्चर, ठीक ना, मतलब कि बेड और स्वेटिंग स्किन होने लगती है। और ये होती क्यों ही, क्योंकि जो ये पेरिफेरल सर्कुलेशन हो रहा है बॉडी में तो ये फैल हो जाता है, ठीक है, उस कंडीशन में ये प्रोसेस होती है। करेक्टर क्या क्या देखने को मिल सकता है इसमें कि गैस्ट्रिक टाइप की और कोलेरिक टाइप की और डिसेंट्रिक टाइप की ये प्रोसेस होती है, जिसमें गैस्ट्रिक टाइप में क्या होता है कि वॉमिटिंग होगी और कोलरिक टाइप की मतलब ये कोलोन की बात कर रहा है जिसमें से डायरिया है, और डिसेंट्री टाइप की मतलब कि ब्लड की डायरिया हो की प्रोसेस होने लगती है। तो ये किस स्टेज में हो रहा है, एल्जिट malaria की कंडीशन में हो रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पर इस तरह के कुछ सिम्टम्स दिखाई देगा तो आप ये इंडिकेट कर सकते हैं कि ये प्रोसेस हो रही। सेप्टिसेमिक malaria का मतलब क्या होता है, सेप्टिसेमिया का मीन्स क्या समझिए, ठीक ना। एक होता है ये टर्म है, ठीक है, एक होता है बैक्टीरियमिया, ठीक है ना, और एक होता है सेप्टिसेमिया, ठीक है ना। ये चीज़ को समझिए। बैक्टीरियमिया का मीन्स क्या होता है कि एक्सप्लेन करता हूँ इसको। बैक्टीरियमिया का मीन्स क्या होता है कि when bacteria enter into the body to circulate the blood stream, जब कोई भी बैक्टीरिया की पैथोजन, ठीक है ना, ब्लड स्ट्रीम में एंट्री किया, बॉडी में एंट्री करने के बाद ब्लड स्ट्रीम पहुंचा और नॉर्मली सर्कुलेशन हो रहा, तो उसको क्या बोलते हैं, बैक्टीरियमिया। सेप्टिसेमिया का मतलब क्या है, बैक्टीरिया एंट्री कर गया या कि कोई भी पैथोजन माइक्रो ऑर्गेनिज्म बॉडी में एंट्री कर गया, ब्लड स्ट्रीम में सर्कुलेट होना और अपना मल्टीप्लिकेशन करना, पॉपुलेशन बढ़ाना और साथ ही साथ टॉक्सिक प्रोड्यूस को भी रिलीज़ करना, ठीक है ना, टॉक्सिक प्रोडक्ट को भी रिलीज़ करना, इसी को क्या बोलते हैं, सेप्टिसेमिया। तो यहाँ पर सेप्टिसेमिक malaria हो रही, तो इसमें होता क्या है कि ब्लड स्ट्रीम में ये जब रहेगा तो सबसे ज़्यादा ये टॉक्सिक प्रोड्यूस करेगा, जिस टॉक्सिक को क्या बोला जाता है, हीमोजॉइन, ठीक ना, अभी एक्सप्लेन किया। अभी हीमोजॉइन क्या करेगा, जब कंटिन्यू ये प्रोड्यूस होगा, जिसके कारण क्या होता है, ठंड देके बुखार आएगी, ठीक है ना, और साथ ही साथ बहुत सारे आर्गन इसमें इफेक्ट हो जाते हैं, जिसके कारण हाई टेम्परेचर, निमोनिया और कार्डियक सिंकोप की कंडीशन बनी रहती है, ठीक है ना। तो ये किस कंडीशन में हो रही है, सेप्टिसेमिक malaria की कंडीशन में हो रही है। ये चीज़ को भी ध्यान से समझिएगा, ठीक है। कुछ यहाँ पर ये देख सकते हैं, इस तरह की स्किन रहती है, सिम्टम्स बॉडी में इसके दिखाई देती हैं, ठीक है। हाई ग्रेड फीवर बना रहेगा, ब्लैक बैक पेन होगा, ठीक है, पीछे टाइप पेन रहेगा और प्रोफीज स्वेटिंग होगी। प्रोफीज स्वेटिंग मतलब क्या होता है कि अत्यधिक मात्रा में पसीना निकलेगा, लंग्स और ड्राई कफ होगा, मस्कुलर पेन बना रहता है, फटीग रहेगी, थकान की प्रोसेस रहती है। स्किन की में अगर देखेंगे तो स्किन को जब टच करके देखेंगे तो ठंड दे करके फीवर जब आती है तो स्किन ठंड भी बनी रहती है, ठीक है। ये जब ब्रेन में पहुंचेगा तो सेंट्रल हेडेक बना रहेगा, ठीक है ना, स्प्लीन इनलार्जमेंट हो जाएगी, स्टोमक की कंडीशन में नोजिया, वॉमिटिंग, एब्डोमिनल पेन और ब्लड से क्या हो जाता है, ब्लडी स्टूल कोजेस करता है, जिसको बोलते हैं डिसेंट्री, ठीक है। तो it was all about pathogenesis, पूरा कंप्लीट होता है। एक यहाँ पर अभी एक्सप्लेन करता हूँ कि ये क्या होता है ब्लैक वाटर फीवर। अभी अपन क्या देखें यहाँ पर, ठीक है, एक चीज़ को समझिएगा, ठीक है, कॉम्प्लिकेशन फैल्सीफेरम का देख रहे हैं, ठीक है। तो जिसमें पर्नीशियस malaria के बारे में पूरा कंप्लीट किए, ब्लैक वाटर फीवर इसको समझ, क्योंकि क्वेश्चन यहाँ से भी जनरेट होता है कि ब्लैक वाटर फीवर किस प्लाज्मोडियम के कारण होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को समझिएगा कि जो ब्लैक वाटर फीवर होता है वो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम के कारण होता है। ब्लैक वाटर फीवर होता क्यों है, क्यों हो रहा है, इसको समझिए, ठीक है, कि जो इसमें कंडीशन ऐसी होती है कि जो पर्सन है जिसको इन्फेक्शन है रहा है, ठीक है, तो उसको अगर प्रेजेंट टाइम इन्फेक्शन है तो वो उसका इन्फेक्शन अगर प्रीवियसली रहा होगा, ठीक ना, पहले इन्फेक्शन रहा होगा, या कि हाई अमाउंट में या कि इनएडिक्वेट मात्रा में क्या किया है कि जो malaria की ड्रग आती है उसको कंज्यूम किया होगा, मतलब कि जो उसका एक्यूरेट डोज होना चाहिए देने के लिए वो प्रॉपर डोज ना दे करके उसको हाई डोज दे दिया गया या कि कम डोज दे दिया गया। तो उस कंडीशन में होता क्या है कि जो प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम होता है वो डायरेक्ट इफेक्ट पहुंचाता है किसको, ब्रेन को तो पहुंचाता है और साथ ही साथ ये ब्लड स्ट्रीम से सर्कुलेट होकर के किडनी में आएगा, ठीक है ना। तो किडनी में जब आता है तो उस कंडीशन में जो यूरिन होगा तो यूरिन ब्लैक कलर का हो जाता है, ठीक है। और जो मैं किडनी के ट्यूब्यूल्स होती हैं तो उसमें जो वेंस की सप्लाई होती है तो वो उसको क्या कर देता है कि रैप्चर करने लगता है। उस कंडीशन में ये ब्लैक वाटर फीवर होता है, ठीक है। तो इन एडिक्वेट डोज के कारण हो रहा है, ठीक है। और इंट्रावस्कुलर हीमो हीमोलिसिस होने लगती है, ठीक है। आ, किसके अंदर, जो किडनी के अंदर ट्यूबुल्स प्रेजेंट होती है उसके अंदर जो है, ठीक है। फीवर भी आएगा, हीमोग्लोबिनूरिया की कंडीशन देखने में मिलेगी कि मतलब कि हीमोग्लोबिन सबसे ज़्यादा टूट रहा है तो यूरिन में देखने को मिलेगा। डार्क रेडिश ब्लैक कलर का यूरिन रहेगा, कुछ इस तरीके से आप देख सकते हैं, इस तरीके से ब्लैक फीवर में। एक्यूट रीनल फेलियर हो सकता है और इंक्रीज होगा बिलरुबिन इसका, ठीक है ना। बिलरुबिन क्यों इंक्रीज हो रहा है, क्योंकि ये बिलरुबिन जो टूटता है तो आरबीसी के टूटने से ही फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो इस कंडीशन में जब इंट्रावस्कुलर हीमोलिसिस की प्रोसेस होगी तो सबसे ज़्यादा आरबीसी और हीमोग्लोबिन टूटेगा तो बिलरुबिन भी इंक्रीज होगा, ठीक है। कुछ इस तरीके से इसका सिम्टम्स बॉडी में दिखाई देगा, क्लियर। तो ब्लैक वाटर फीवर क्या होती है, होप सो आप समझे होंगे क्लियर तरीके से, ठीक है। अब यहाँ पर ये चीज़ देखेंगे कि malaria का मोड ऑफ इन्फेक्शन क्या होता है, ये फैल कैसे रहा है, ठीक है ना। अपना इन्फेक्शन ये एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कैसे ये स्प्रेड कर रहा है, ये चीज़ को समझिए। तो जो malaria का ट्रांसमिशन होता है तो कुछ तीन प्रोसेस के थ्रू होता है, ठीक है ना। एक तो वेक्टर के थ्रू होता है और एक डायरेक्ट ट्रांसमिशन हो सकता है, या किसी के को इनडायरेक्ट मतलब कि वो कंजेनाइटल के तरीके से भी हो सकता है, ठीक है। ये चीज़ को समझिएगा। तो वेक्टर में क्या होता है, वेक्टर ट्रांसमिशन में कि जो फीमेल एनाफिलिस मॉस्किटो होता है वो वाइट करेगा किसी पर्सन को और एज अ मिल के रूप में ब्लड को लेगा, ठीक है ना, और अपना स्पोरोजॉइट से इंसर्ट करेगा। तो एक ये तरीका हो गया इन्फेक्शन फैलने का। क्या सॉरी एक मिनट, सॉरी। और सेकंड क्या होता है, डायरेक्ट ट्रांसमिशन, ठीक ना। डायरेक्ट ट्रांसमिशन में क्या होता है, ये चीज़ को समझिएगा कि डायरेक्ट ट्रांसमिशन में डायरेक्ट कौन इन्वॉल्व हो रहा है, ब्लड इन्वॉल्व हो रहा है, ठीक है ना। तो ब्लड जब इन्वॉल्व हो रहा है इसमें, तो ब्लड ट्रांसफ्यूजन की कंडीशन में भी ये इन्फेक्शन फैलता है, ठीक है ना। निडल अगर स्टिक हो रहा है, निडल इंजरी के कारण भी हो रहा है। अगर किसी पर्सन को इन्फेक्शन था, वो निडल यूज़ किया गया और वही निडल किसी अनदर पर्सन को स्टिक हो गई है, चुभ गई है, उसके कारण भी फैल सकता है, ठीक ना। आर्गन ट्रांसप्लांट, ठीक, आर्गन के जब ट्रांसप्लांट किया जाता है तो उस कंडीशन में ये इनका फैलता है। सिरिंज और निडल, ठीक ना, सिरिंज और निडल अगर शेयर किया गया है उस कंडीशन में, और malaria ड्रग एडिक्टिव, ठीक ना, malaria का ड्रग अगर अधिक मात्रा में दिया जा रहा है, जो पर्सन सबसे ज़्यादा एडिक्टिव है इस ड्रग से, उसके कारण भी ये डायरेक्ट ट्रांसमिशन होता है। क्लियर। कंजेनाइटल ट्रांसमिशन कैसे होता है कि ये मदर टू बेबी, ठीक है ना, अगर किसी मदर को इन्फेक्शन है और वो लॉन्ग टाइम तक इसका इन्फेक्शन है और रेस्टिंग स्टेज में जो प्रोसेस हुई है, ठीक है ना, उसके कारण ये मदर टू फिटस में इन्फेक्शन फैलेगा ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी, ठीक है ना, ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी बिफोर या कि ड्यूरिंग द डिलीवरी, मतलब कि प्रेगनेंसी से पहले, ठीक है ना, या कि प्रेगनेंसी के दौरान, उस कंडीशन में ये इन, इसका इन्फेक्शन फैल जाता है। क्लियर। इसी को बोला जाता है कंजेनाइटल malaria. अब इसमें होता क्या है कि एबॉर्शन, प्रीमेच्योर लेवल और स्टिल बर्थ है, ठीक है ना। तो ये प्रोसेस हो सकती है कि एबॉर्शन की भी कंडीशन हो जाती है, या कि प्रीमेच्योर लेबर हो जाता है, या कि लास्ट में इसका स्टिल बर्थ भी हो सकता है। ये प्रोसेस होती है किस कंडीशन में होती है, कंजेनाइटल malaria में, ठीक है ना। और ये जो होता है बहुत ही रेयर होता है, मतलब कि आप कह सकते हैं कि बहुत ही रेयर ऐसा देखने को मिलता है, ठीक है। इस कंडीशन में यहाँ पर भी देख सकते हैं आप, ठीक है ना, ये वेक्टर है, ये आया, इसको इन्फेक्शन किया, ये ट्रांसमिशन हो गया यूट्रस में, लीवर में गया, ठीक ना, आरबीसी को इन्फेक्ट किया, फिर से किसी पर्सन को करेगा, देन इस तरह की ये प्रोसेस मोड ऑफ ट्रांसमिशन में चलती हैं, ठीक है। तो it was all about transmission. दो चीज़ यहाँ पर कंपटीशन भी उसे हमने मेंशन किया है, इस चीज़ को भी समझिएगा कि जो इसका इन्फेक्शन हो रहा है, ठीक है ना, तो अगर ब्लड के थ्रू ट्रांसमिट हुआ है, कि समझिएगा, तो ब्लड के थ्रू अगर ट्रांसमिशन हुआ हो रहा है इसका इन्फेक्शन, तो अगर ब्लड में malaria का इन्फेक्शन प्रेजेंट है।